हेलो माय डियर वंस, आज इस वीडियो में बात करने वाली हूँ अपनों के बारे में। हमारे जो अपने लोग होते हैं ना, हम क्या करते हैं, उन्हें बहुत ही टेकन फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं। होता है ना ऐसा, करते हैं ना आप ऐसा? बाहर वालों के साथ बहुत ही ज़्यादा तमीज़ से बात करते हैं, ऐसा दिखाते हैं कि जैसे हमसे ज़्यादा तमीज़दार तो कोई है ही नहीं, लेकिन अपने घर वालों के साथ ऐसा व्यवहार करते हैं कि उन्हें खाने को दौड़ जाते हैं। हम अपने घर वालों की कुछ खास इज्जत कर नहीं पाते और बाहर वालों को इतना सर पर चढ़ा कर रखने की कोशिश करते हैं। ये दोगलापन सबके अंदर होता है। अगर अभी घर में बहुत गुस्सा भी आ रहा हो, घर वालों पर अभी आप चीख चिल्ला कर हटे हैं, लेकिन ऐसे में किसी का फ़ोन आ जाए या कोई आपके घर पर आ जाए तो क्या करते हैं आप? एकदम से तुरंत अपना जोन चेंज कर कर ऐसे वेल बिहेव्ड हो जाते हैं। आपकी टोन बदल जाती है, आपके एक्सप्रेशंस बदल जाते हैं, आपके वर्ड्स बदल जाते हैं और आप उनके सामने ऐसे प्रोजेक्ट करने लग जाते हैं जैसे कि कुछ हुआ ही नहीं था। इवन घर वाले देखकर भी शॉक्ड हो जाते हैं, क्या हो रहा है ये, इतनी जल्दी किसी का गियर चेंज कैसे हो सकता है। हम अपने घर वालों को गलत तरीके से ट्रीट करते हैं। समझिए, बाहर वालों को अच्छी तरीके से ट्रीट करना अच्छी बात है, करना चाहिए, पर घर वालों को बहुत ही ज़्यादा सम्मान से ट्रीट करना चाहिए। घर वाले आपसे इमोशनली कनेक्टेड होते हैं और जहाँ पर भी बहुत डीप इमोशनल कनेक्शन होता है वहाँ पर आपके शब्द, आपकी ऊंची आवाज़, आपके ख़राब से एक्सप्रेशन सब बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट डालते हैं। लेकिन इन सब चीज़ों को इग्नोर करके हम घर वालों के साथ अच्छे से बात नहीं करते हैं। कुछ भी ऐसे स्ट्रेट फॉरवर्ड नेचर की दम पर हम बोल देते हैं कुछ भी ऐसे, अरे इनके साथ भी फॉर्मेलिटी से बोलेंगे, इनके साथ भी इस बातों का ध्यान रखा जाएंगे, अब घर में भी ओरिजिनल ना रहें क्या, ये सब बेकार की बकवास है। आपको समझना है कि अपने घर वालों को आपको बहुत ही अच्छी तरीके से ट्रीट करना होता है। अब आप बिल्कुल ऐसे कर रहे हैं कि बाहर वालों को अच्छे से ट्रीट करें, घर वालों को बुरी तरीके से। मैं घर वालों को अच्छी तरह से ट्रीट करने की बात कह रही हूँ, तो ये नहीं कह रही हूँ कि आप बाहर वालों के साथ उतना इमोशनल कनेक्ट ना होने की वजह से आप उनके साथ कुछ मिस ट्रीटमेंट करें, नहीं, उन्हें भी अच्छे से ट्रीट करें। आपको सभी को अच्छे से ट्रीट करना है। ये क्लासिफिकेशन नहीं कि दूसरों के सामने अपनी इमेज को बहुत अच्छा बनाने के लिए बहुत अच्छे से ट्रीट कर रहे हैं, वेल बिहेव्ड, और अपने लोगों को बहुत रफ तरीके से ट्रीट करें, ये गलत है। तो अब क्यों अपने लोगों को इतने अच्छे से ट्रीट करना होता है हमें? देखिए, बाहर की दुनिया ना बड़ी फैंसी, बड़ी आर्टिफिशियल टाइप की दुनिया है। ज़रूरी नहीं है कि जो इंसान आपके साथ आज बहुत अच्छा व्यवहार कर रहा है, बहुत अच्छे से ट्रीट कर रहा है आपको, या आपके लिए कुछ फेवर कर रहा है, वो आपका वेल विशर ही हो, आपका अपना ही हो। उसका अपना कोई मोटिव हो सकता है, या वो भी आपकी तरह अभी चीख चिल्ला कर फ्रस्ट्रेट होकर अभी कुछ देर पहले ही चुका हो और फिर आपके सामने अपना कोई और ही फेस दिखा रहा हो, जैसे आप हैं, जैसे आप गुरु हैं तो वैसे दूसरा भी तो हो सकता है ना।
दूसरा इंसान जो बाहर वाला है, जो सोसाइटी में आपके किसी भी रिलेशन में है, चाहे वो कोई ऑफिशियल रिलेशन हो या आपकी फ्रेंडशिप हो या रिलेटिव्स हो या कोई भी हो, आपके नेबर्स हो, सबको अच्छे से डील कीजिए, पर अपनों को कुछ ज़्यादा ही अच्छी तरीके से डील कीजिए। आपका बैड मूड, आपकी फ्रस्ट्रेशन किसी भी तरीके की, आपकी कोई भी नेगेटिविटी, आपके बाहर के बैड एक्सपीरियंसेस, आपका वर्क स्ट्रेस, किसी भी तरीके का कुछ भी आप पर अगर हावी हो रहा है, तब भी आप अपने घर वालों से बहुत प्यार से रेस्पेक्टफुली बात करें। जैसे कि हमें अपने घर वाले का कोई अगर सपोज़ कीजिए उनका कोई आइडिया पसंद नहीं आता तो हम तुरंत एकदम से रफ बोल देते हैं, क्या बकवास बात कर रहे हो ऐसे। आप किसी दूसरे को बोलेंगे ऐसे कि क्या बकवास बात कर रहे हो आप? आपको पता है कि सामने वाला बड़ा डिफेंसिव हो जाएगा और फिर वो आपसे कट ऑफ कर देगा या आपको चार बातें सुना देगा। वहाँ पर आप डरते हैं, लेकिन घर वालों के सामने आप अपने आप को शेर समझते हैं। इस वजह से आप घर वालों पर हावी होने की कोशिश करते हैं, लेकिन आप एक बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। आप ये भूल जा रहे हैं कि जिनके सामने आप ऐसे शेर बन के दिखा रहे हैं, हावी होने की कोशिश कर रहे हैं, वो आपके अपने आप को कितना प्यार करते हैं, आपकी कितनी वैल्यू करते हैं, आपके दुख सुख के सच्चे साथी हैं। आपके जीवन में जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे वो आपके साथ सारे दुख सुख सब शेयर करेंगे, आपको अनकंडीशनल लव देंगे, आपको प्रोटेक्शन देंगे, वो आपके अपने हैं। सो उनके साथ आपको बहुत ही ज़्यादा प्यार से रिस्पेक्टफुली ट्रीट करना है। अगर आपको उनका कोई आइडिया अच्छा नहीं लग रहा है, उनकी कोई बात रिपीट हो रही है, आपको लग रहा है कि वो कुछ इलॉजिकल सी बात कह रहे हैं या कोई गलत डिमांड कर रहे हैं, कुछ भी है, आपको लग रहा है कि वो वास्तव में भी गलत है, तब भी बहुत प्यार से मुस्कुराते हुए आराम से उनको हैंडल कीजिए। अगर उनकी कोई बात भी है कि हाँ ठीक है, आपका ये नज़रिया है, पर थोड़ा सा हम इसके बारे में बात करेंगे तो आपको कोई एक दूसरा नज़रिया भी मिलेगा और आपको समझ आएगा, और जो आपको ठीक लगे आप फिर मुझे बताइएगा कि कैसा है। प्यार से, ये नहीं कि स्ट्रेट फॉरवर्डली इस तरीके से आपने उन्हें ऐसे मना कर दिया। या कोई आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाह रहे हैं, आप हैं फ़ोन पे लगे पड़े हैं, चैट पे लगे पड़े हैं, सोशल मीडिया को अपना टाइम दे रहे हैं, अपने लोगों को टाइम ही नहीं दे रहे हैं, कितना ख़राब तरीके से डील कर रहे हैं हम। जब कभी आपको किसी की ज़रूरत होगी, आज आप अगर उनको समय नहीं दोगे, आपको लगता है कि आपके पास वो घूम फिर कर आएगा? नहीं, जो आप देते हो वही आपके पास लौट कर आता है। जब आपने कभी कोई बीज बोया ही नहीं होगा तो आपको फसल कैसे मिलेगी? नहीं मिलेगी। अगर आप टाइम नहीं देंगे तो एक वक्त आएगा कि आपके अपने आप से दूर हो जाएंगे। आप उन्हें बहुत गलत तरीके से ट्रीट करते हैं, टीवी में, मोबाइल में बिज़ी होकर। ये बहुत गलत ट्रीटमेंट है। अपने लोगों को तो देखते ही तुरंत उन्हें अटेंशन देनी चाहिए। अगर आप फ़ोन में भी बिज़ी हैं, कुछ भी कर रहे हैं, अगर आप कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑफिशियल वर्क कर रहे हैं तो एक अलग बात है, उसमें भी थोड़ा सा इंडिकेट करके कि बस दो मिनट पाँच मिनट कुछ इंडिकेट कर दीजिए कि मेरी अटेंशन, ध्यान आपके पास है, और मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं आप, मैं अभी बस फ्री होते ही, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है और अभी करना है, इससे फ्री होते ही मैं आपसे बात करूंगा। तो आप क्या है, उनको इंडिकेशन दे दें इस बात का। लेकिन अगर आप कुछ अनइम्पॉर्टेंट कर रहे हैं तो अपनों को देखते ही आप उसे बंद कर दें और तुरंत उन्हें अनडिवाइडेड अटेंशन दें। कितनी क्लोजनेस आएगी, वो आपके इतने करीब आ जाएंगे, आपसे जुड़ जाएंगे, आपको बहुत सेफ्टी का एहसास होगा, आपको सिक्योरिटी होगी, आपके अंदर इतना ऑक्सीटोसिन रिलीज़ होगा, आपको बहुत बहुत ही ज़्यादा अच्छा फील होगा। अपने घर वालों को ऐसे ट्रीट करते हैं। बाहर वाला अगर कोई भी आ जाता है तो फ़ौरन अटेंशन देते हैं ना हम। तो जो बाहर वाले के साथ आप ट्रीट करते हैं वो अपने घर वालों के साथ करना शुरू करें और डिफरेंस देखें। जो आपको बाहर रिस्पेक्ट या कुछ भी वैल्यू ऐसे मिल रही है या कुछ भी ऐसे आपको रिवॉर्ड मिल रहा है, आपके घर वाले उससे लाखों गुना ज़्यादा आपको रिवॉर्ड देंगे और ये सच्चा होगा, इसमें कुछ भी फेक नहीं होगा। आप अपनी तरफ से देकर तो देखिए, जब आप देंगे तब आपको पता चलेगा कि देने में भी बहुत खुशी होती है। और जो आप देंगे, कुदरत का नियम है कि वो आपके पास कई गुना होकर लौट कर आएगा ही आएगा। कभी भी अपने किसी भी इमोशंस को हैंडल नहीं कर पा रहे हैं तो उन पर एकदम चीख देना, फ्रस्ट्रेशन, क्योंकि आप उस वक्त हेल्पलेस फील करते हैं तो आप चीख देते हैं तो आप तो रिलैक्स हो जाते हैं, रिलीज़ हो जाते हैं। पर सोचिए कि आपकी वो चीखना, ऊंची आवाज़, फ्रस्ट्रेशन में कहे हुए बुरे शब्द सामने वाले को कितना भेदते होंगे, बहुत ही ज़्यादा बुरी तरीके से उसको भेद देते होंगे। ऐसे प्रैक्टिकली पॉसिबल ही नहीं है ना कि आपने दूसरे इंसान को हर्ट किया, उसको पूरी तरीके से क्रश कर दिया। अब आपने उसे पूरी तरीके से क्रश किया है, आप कितना भी सॉरी का मरहम लगा लीजिए उस पर, कितना भी सॉरी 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 कर लीजिए, आपने जो उसको पूरी तरीके से क्रश किया है ना, वो आपकी सॉरी रिपेयर नहीं कर सकती। लेकिन क्योंकि वो आपके अपने होते हैं तो आपसे क्या कहते हैं, भीगी आंखों से भी कोई बात नहीं, चलो भूल जाते हैं। लेकिन आपको लगता है कि वो भूल जाते हैं, ऊपर ऊपर से भूल जाते हैं, लेकिन अंदर कहीं ना कहीं उसके निशान रहते हैं। तो आपको समझना है कि आपको अपने आप को ट्रेन करना है इतना कि ये जो मेरे अपने हैं घर वाले, चाहे वो आपके माता पिता हों, आपका पति पत्नी हो, आपके बच्चे हों, कोई भी आपके घर में बड़े लोग, कुछ भी हो, कोई भी लोग हों आपके, वो आपके सबसे ज़्यादा अपने हैं। उनके साथ सबसे ज़्यादा तमीज़ से आपको पेश आना चाहिए, क्योंकि जहाँ पर भावनात्मक डोर होती है वहाँ पर दुख तकलीफ़ का एहसास ज़रूरत से ज़्यादा होता है। आप ही देख लीजिए ना, आप आपको जो जिनको आप अपना मानते हैं, चाहे आपने किसी दोस्त को ही मान लिया या किसी और जान पहचान वाले को अपना मान लिया, उसकी बातों का कितना बुरा सा लग जाता है ना। बाकी और किसी को क्या कहता है, अरे चल मरने दे, छोड़े, और वो बात दिमाग से निकल भी जाती है। लेकिन जहाँ पर भी इमोशनल कनेक्ट होता है तो वहाँ पर हर्ट ज़्यादा होता है। तो आप ऑलरेडी बहुत समझदार हैं, आपको पता है कि कैसे लोगों को ट्रीट करना होता है, कैसे उनसे रिस्पेक्टफुली बात करनी होती है, इंपॉर्टेंस देनी होती है, उन्हें टाइम देना होता है। बाहर सब आप करते हैं क्योंकि आपका एक मोटिव होता है उस सब करने का, लेकिन जो घर वाले हैं आपको ये पता होता है कि मैंने कैसे भी ट्रीट करूँ, लेकिन ये मेरे घर वाले हैं, छोड़ कर नहीं जाएंगे और जो इनसे मुझे बेनिफिट मिल रहा है वो मिलता ही रहेगा, क्योंकि ये मेरे साथ कभी भी इतना हार्श नहीं होंगे। इस बात का नाजायज़ फ़ायदा मत उठाइए, क्योंकि सबकी बर्दाश्त करने की एक लिमिट होती है, एक लिमिट आती है सबकी, सबकी कैपेसिटी होती है। वो कैपेसिटी जब फुल हो जाती है ना और ओवरफ्लो करने लग जाता है, तो वो जो आपकी एक झूठी उम्मीद आपने यहाँ पाल रखी होती है ना कि मैंने चाहे इनके साथ कितना भी दुर्व्यवहार किया लेकिन ये मुझे छोड़ कर नहीं जाएंगे, वो आपसे इतना इमोशनल गैप, इतना मेंटल डिस्टेंस मेंटेन कर लेते हैं कि आप खून के आंसू रोते हैं और आप बाद में बहुत पछताते हैं। लेकिन आपका कुछ भी पछताना, सॉरी कहना, टाइम देना कुछ वर्क नहीं करता, क्योंकि ये मन ऐसा ही होता है। जब इसने एक बार बहुत ट्राई करके झक मार मार के दूरी बना लेती होती, दूरी बना ली होती है ना, फिर ये दोबारा इससे विश्वास जुटाने में बहुत मुश्किल, बहुत समय लगा देता है, पहले जैसी बात नहीं रहती है। तो आपके साथ ये गलत ना हो जाए, ये नौबत ना आ जाए, तो आज से ही अपने लोगों को बहुत ही प्यार से डील कीजिए, बाहर वालों को भी अच्छे से डील कीजिए और अपनों को भी। और इसमें आप ही का फ़ायदा है। कैसे फ़ायदा है अपना? जो मैं आपसे अभी बोल रही हूँ वो मैं सुन भी तो रही हूँ ना। जो मैं आपके साथ अच्छा व्यवहार करूँगी तो उससे जो आपको खुशी होगी, उस खुशी के एहसास से मुझे भी तो खुशी होगी ना। तो थोड़ा सा यहाँ पर सेल्फिश उससे सोचो कि हम जो दूसरों के लिए कुछ अच्छे शब्द बोलते हैं, उनसे अच्छी टोन में बोलते हैं, अच्छा व्यवहार करते हैं, उस वक्त वो सब कुछ अच्छा हम अपने साथ भी कर रहे होते हैं। तो अपने लिए ही अच्छा हर समय करने के लिए अपना माइंड सेटअप कर लो। और ये जो लोग आपको अपने से अलग दिख रहे हैं ना, ये एक्चुअल में हम सब एक ही डोर से जुड़े हुए हैं, बस अलग-अलग रूपों में इस दुनिया में हमें दिखाई देते हैं। तो ये सोचकर कि जिस ईश्वर ने मुझे रचा है उसी ईश्वर ने इसे भी रचा है, सो उसी ईश्वर का अंश मैं हूँ और उसी ईश्वर का अंश ये है। सो जब हम सभी ईश्वर के अंश हैं तो प्यार से ही बात कर ली जाए। तो अपनों से खास तौर से बहुत प्यार से बात करनी है। सो मुझे पूरी उम्मीद है कि आज से आप अपने अपनों से बहुत ही प्यार से बात करेंगे और अपना खास ख्याल रखेंगे। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आप अपना खास ख्याल रखिएगा और इस वीडियो को ज़रूर से शेयर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और अगर आप हार्ड कोर साइकोलॉजिकल वीडियोस देखना चाहते हैं, एंग्जाइटी पे, डिप्रेशन पे, ओसीडी पर, अलग-अलग डिसऑर्डर्स पर, तो मेरा दूसरा चैनल है Dr. Kashika Jain, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और रोज़ वीडियोस देखिए, सीखते रहिए, मुस्कुराते रहिए, आगे बढ़ते रहिए।